अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस Video में मैं आपको दिखाऊंगा कि जो डबल डेकर बोट होती है थाईलैंड में, जो कि सी के ऊपर चलती है, वो कैसे होती है और कितनी बड़ी होती है। ईच एंड एवरीथिंग आपको मैं इस Video में दिखाऊँ। तो अभी ये दो बोटें हैं, बोट के साथ बोट जुड़ी हुई है क्योंकि अभी यहाँ से स्टार्ट हो रही है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं ऊपर जाता हूँ, ऊपर से आपको दिखाता हूँ कि ये बोट है कैसे। फिर उसके बाद मैं नीचे आऊँगा क्योंकि नीचे थोड़ी सी स्पेशल है। ऊपर जो ओपन एयर है वो थोड़ा सा मतलब अच्छा व्यू है, यानी कि मैं ऊपर जाके आपको दिखाता हूँ। तो ये देखें, एक्चुअली में ये तीन हैं फ्लोर ना इसके बने हुए। एक तो हो गया सिंपल, उसके बाद ये फर्स्ट फ्लोर, फिर इसके ऊपर भी है थर्ड फ्लोर ना। तो ये तीन टेकर, डबल डेकर वैसे मैंने कह दिया, लेकिन अब अगर आप इसे ट्रिपल डेकर कहें तो भी गलत ना होगा। तो यहाँ से पूरा व्यू बहुत अच्छा दिखता है क्योंकि अभी यहाँ से हम लोगों ने निकलना है। तो इर्द गिर्द आपको दिख रहा होगा काफ़ी ब्यूटीफुल है और यहाँ पे आप बैठ के सन का मज़ा बहुत अच्छे से ले सकते हैं क्योंकि यहाँ से आपको पूरा व्यू दिख रहा होता है। क्योंकि जब आप ऊपर से जा रहे होते हैं, लेफ़्ट राइट में आपके छोटे छोटे आइलैंड आते रहते हैं, आप उनको भी इंजॉय करते जाएंगे। उसके बाद मैं अभी आपको क्या करता हूँ, नीचे लेके जाता हूँ कि नीचे क्या है, क्योंकि जो ये सेकंड फ्लोर दिख रहा है, सेकंड फ्लोर भी इसी तरह का सेम है, लेकिन अगर आप फैमिली के साथ हैं या आपको नॉइज़ पसंद नहीं है तो उसके लिए इन्होंने कुछ ख़ास इंतज़ाम किया हुआ है। वो क्या इंतज़ाम किया हुआ है वो मैं आपको नीचे जाके दिखाता हूँ ना। तो काफ़ी मुझे मतलब मज़ा आ रहा है इसके इन्होंने लिए हैं 2000, जो कि पाकिस्तानी बनते हैं तकरीबन 10,000 के दरमियान ना। उसके अलावा ये इन्होंने यहाँ हमारा बाहर लगेज रख दिया है ताकि पानी अंदर आए तो हमारे लगेज को गीला ना कर सके। तो ये है जैसे टाइटेनिक व्यू इन्होंने दिया हुआ है, काफ़ी अमेजिंग और पीसफुल है। अभी क्योंकि यहाँ पे इस तरफ काफ़ी कम टूरिस्ट आए हैं तो इस वजह से क्या हो रहा है कि काफ़ी कम हैं लोग। और उसके अलावा इस तरफ आपको जैसे दिख रहा है कि यहाँ पे भी काफ़ी सिटिंग एरिया है। I think 1 से 2000 तक इसमें ईज़िली लोग बैठ सकते हैं। 300 से 400 तक लोग नीचे बैठ सकते हैं, 200 से 300 लोग तक ऊपर बैठ सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी Video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरी Video को लाइक और Subscribe कर दें। मिलते हैं आपको अगली Video में। अल्लाह हाफिज़।